नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर आपकी जो पहले क्वेरीज है उसका आंसर ओवरऑल palm reading के दौरान सबसे पहले दिया जाएगा। तो यहाँ पर आपका प्रश्न ये है कि जॉब करना या बिजनेस करना क्या सबसे ज़्यादा फ्रूटफुल है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका जो mercury line है वो बहुत पॉजिटिवली एक्टिव है और माइंड लाइन से, और जब इंडिपेंडेंट लक लाइन इस प्रकार से निकलती है, mercury की तरफ झुकती है, तो इस कंडीशन में बिजनेस सेंस या लक बहुत अच्छा ये क्रिएट करके देता है। और इन सब के अतिरिक्त यहाँ पर आपका मनी ट्रायंगल का फॉर्मेशन भी अवेलेबल है, जिसके कारण जीवन में पैसा बहुत अच्छा आता है, रुकता है, टिकता है और सदुपयोग भी होता है और बढ़ता भी है। और ट्रायंगल के अंदर अगर ट्रायंगल हो तो दिन दुगनी रात चौगुनी उन्नति यह आपको करवाएगा, लेकिन कंडीशन ये रहेगा कि आपको इंडिपेंडेंट वर्क करना, व्यापार करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप बिजनेस में इन्वॉल्व होते हैं तो इतनी ज़्यादा आपको इंडिपेंडेंसी, फ्रीडम या इतना source of earning strongly create नहीं हो पाएगा। और वैसे भी आपके सूर्य के ऊपर क्रॉस का साइन है तो आप वैसे भी जॉब कहीं भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि किसी के अंडर में कंफर्टेबली वर्क ना कर पाना, रूल्स रेगुलेशन डिसिप्लिन या नो नाइन टू फाइव वाला वर्क आपसे हो ही नहीं पाएगा। और इस कंडीशन में अनसेटिस्फेक्शन, अनस्टेबिलिटी और इनसिक्योरिटी, ये तीनों चीज़ें आपके जीवन में रहेगी। तो जॉब भले ही आप ट्राई करिएगा अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंगली, लेकिन इसमें सक्सेस के चांसेस आपके बिल्कुल नेग्लिजिबल हैं। दूसरी बात यहाँ पर करें कि स्टडीज़ के रिगार्डिंग कि फर्दर स्टडीज़ में किस प्रकार से आपके योग बन रहे हैं, तो पूरी की पूरी माइंड लाइन लंबाई में जा रही है, तो लंबाई में माइंड लाइन ज़्यादा देखने को मिले तो इस कंडीशन में long hard deep studies create करता है और नॉलेज का प्रॉपर यूटिलाइजेशन भी होता है। किसी प्रकार का ज्ञान बेकार नहीं जाता और यही रीज़न है कि आप जैसे ज़्यादा तक अच्छी लंबी पढ़ाई लिखाई करके और ज़्यादा तरक्की अपने जीवन में पा सकते हैं। तो कंटिन्यू स्टडीज़ आप करिए, अभी भी मिनिमम फोर टू फाइव ईयर आपकी स्टडीज़ में लगने वाला है। इसके अलावा आपका क्वेरी है आपके मैरिज के रिगार्डिंग, लव अफेयर के रिगार्डिंग, तो यस सक्सेसफुल होने के चांसेस हैं पूरे, क्योंकि जुपिटर पे एक तो क्रॉस का साइन आ गया और सबसे अच्छी बात यह है कि गार्जियन एंजल लाइन की अवेलेबिलिटी आपके पाम में हो गई है। यानी आपका जो ये लव अफेयर स्टार्ट हुआ था ये अप्रोक्सीमेटली बहुत पहले ही हो चुका था, उम्र इक्कीस बाईस के आसपास से ये जो सपोर्टिव लाइन है ये एक्टिव हो रहा है और ये at at the end of the life available है। तो इनका जो सपोर्ट है ओवरऑल लाइफ ही रहेगा। It means कि आप दोनों का मैरिज होने का चांसेस फुली कंफर्म है और जो अटैचमेंट, बॉन्डिंग और रिलेशन है ये और ज़्यादा मजबूत होता चला जाएगा। तो ये कॉम्बिनेशन जो है बहुत रेयर हैंड में ही देखने को मिलते हैं, लेकिन यस ये सक्सेसफुल मैरिड लाइफ और लव मैरिज के इंडिकेशंस को प्रोमिनेंट करता है। आपको इशू डाइजेशन के रिगार्डिंग है, सूर्य के ऊपर क्रॉस होता है तो नेत्र या डाइजेशन के रिगार्डिंग इश्यूज आते ही हैं। ऊपर से आपका जुपिटर माउंट भी थोड़ा सा वीक है, तो इस कंडीशन में ये जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व कर पाना एक प्रकार से साइंटिफिक वे में थोड़ा कम देखने को मिलता है। पहली बात ये जो प्रॉब्लम है ये कोई पकड़ ही नहीं पाता। इस कंडीशन में दो रेमेडी सजेस्ट करता है palmistry. पहला तो ये कि आप हर बुधवार को जैसे आज ही बुधवार है, आप जाइए गणपति जी के मंदिर में और वहाँ पे ऑड की संख्या में लड्डू डोनेट करके या फिर एक प्रकार से चढ़ा करके आइए। जो आपका मन करे आप वो करिए इस कंडीशन में, लेकिन ऑड की संख्या में लड्डू का भोग लगना चाहिए। उसका डोनेट करना है तो वो करिए, घर में खिलाना है तो खिलाइए। ये करने से ये रहेगा कि धीरे धीरे आपके हेल्थ के रिगार्डिंग जो भी प्रॉब्लम है या जो ये जो प्रॉब्लम जो पकड़ में नहीं आ रही है, पकड़ में भी आएगी और सॉल्व भी हो जाएगी। दूसरा, आप रोज़ के रोज़ गायत्री मंत्र का जाप करें, कम से कम ग्यारह बार तो आपको करना ही चाहिए ना धो करके। इससे आपके सूर्य मजबूत होंगे और सूर्य जब मजबूत होंगे तो ये आपको और ज़्यादा तरक्की, समृद्धि या स्वास्थ्य संबंधी जो भी ऐसे तकलीफ परेशानी है, अनवांटेड टेंशन, प्रेशर या ट्रबल है, इन सब चीज़ों से आपको छुटकारा मिलेगा। ये दो ऑप्शन में से आप जो कुछ भी करिए आपको लाभ बहुत अच्छा आने वाला है। और अभी यहाँ पर बात करते हैं आपके ओवरऑल पाम के एनालिसिस के ऊपर। तो यस, फिंगर की लेंथ आपके पाम के कंपेरिजन में शॉर्ट है, जो एक फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट को थोड़े जल्दबाजी और हड़बड़ी किस्म के नेचर को दर्शाता है। पेशेंस बहुत कम होता है, किसी भी चीज़ को पाने की चाहत ज़्यादा होती है। बहुत छोटी बातों से भी बहुत बड़ा पिक्चर समझ पाने की योग्यता प्राप्त होती है। किसी के अंडर में इसलिए कंफर्टेबली वर्क नहीं कर पाते क्योंकि खुद के रूल्स, रेगुलेशन, एथिक्स मन मुताबिक काम करना पसंद है। इसलिए अपने अंडर में आप दूसरों को रख अच्छे से काम निकलवा सकते हैं। यहाँ पर देखा जाए तो बेचैनी थोड़ी ज़्यादा देखने को मिलता है और कितना ही विपरीत परिस्थिति क्यों ना हो, कहीं ना कहीं अपनी खुशी ढूंढ पाने में सक्षम देखने को मिलते हैं। फिंगर में जब इस प्रकार से गैप मेंटेन हो तो ये अधिक खर्चीलेपन की निशानी होता है, तो खर्चों पर नियंत्रण बेहद ही कम होता है। इसलिए हमेशा इन्वेस्टमेंट करने की आदत रखनी चाहिए। और लिटिल फिंगर की लेंथ तकरीबन थर्ड फिंगर के फर्स्ट फोर तक पहुँच रहे हैं, तो इस कंडीशन में communication skill, marketing skill, work management अच्छा होता है। जो कमिटमेंट करेंगे वो फुलफिल भी कर पाएंगे। और फर्स्ट फिंगर के लिए ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकिंग नेचर देता है, तो बहुत कम उम्र से बहुत बड़ी जिम्मेदारियां अपने ऊपर लेकर के चलने वाले होते हैं। और इस कंडीशन में प्योर नॉलेजेबल पर्सनैलिटी क्रिएट करता है, तो ज्ञान के विषय में कोई भी कमी होती नहीं है। किसी के सामने झुक नहीं पाते और as a leader, adviser, guider, consultant, teacher professionally growth करते हुए पाए जाते हैं। सेकंड फिंगर टिल्टेड है थर्ड फिंगर की तरफ में, तो क्रिएटिविटी व आर्टिस्टिक क्वालिटी ज़्यादा यह बिल्ड करता है। और फिंगर के ऊपर आपकी सीधी खड़ी रेखाओं की श्रृंखला है तो आड़ी रेखा भी है। सीधी खड़ी रेखा फ्रेंडली नेचर, तो आड़ी रेखा उन्हीं रिश्तों में बार बार होने वाले अनबन, मतभेद, दूरियों को व्यक्त करता है। फिंगर के जो नोट्स है वो यहाँ पर आपके डेवलप क्लियर कट नहीं है, जो कंफ्यूजिंग माइंडसेट की निशानी होता है। डिसीजंस प्रॉपरली ले नहीं पाते हैं, कंफ्यूजन, डाउट्स अपने ही खुद के लिए गए डिसीजंस भी ज़्यादा होता है। इसीलिए किसी ना किसी व्यक्ति विशेष के गाइडेंस या सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है डिसीजन लेने के लिए। फेलेंजेस यहाँ डेवलप ठीक है, इंटरनल मास फुली डेवलप्ड है, तो स्टेमिना, एनर्जी, रोग प्रतिरोधक क्षमता बिल्कुल ठीक रहने वाला है। थंब आपका सशक्त मजबूत है, जो हठी व जिद्दी किस्म का व्यक्तित्व देता है। सच सुनना, सच का साथ देना, झूठ, फरेब, दिखावटीपन जैसी चीज़ों से दूर देखने को मिलना और तथ्यों के साथ अपनी बात को कहने सुनने की आदत देखने को मिलती है। पाम को जो यहाँ पर आपका साइज़ है वो आपकी लंबाई में बहुत अच्छा रिएक्ट कर रहा है, जिसके कारण यह lots of dream, desire, ambition represent करता है। जीवन के प्रति बड़ी सोच, अप्रोच यहाँ देखने को मिलती है और इस कंडीशन में शारीरिक मेहनत के बजाय मानसिक मेहनत बहुत अच्छे से कर पाने में सक्षम देखने को मिलते हैं।
जुपिटर माउंट जब भी थोड़ा बहुत दबता है तो फैमिली से दूर रहने की योग निर्मित हो ये कर देता है और बहुत सारी प्रोग्रेस लाइन आपकी लाइफ और माइंड लाइन से निकली है जो बहुत एम्बिशियस नेचर को दर्शाती है, जुनूनियत बहुत होता है। यही रीज़न है कि किसी भी चीज़ को पाने की चाहत ज़्यादा होती है और आप जैसे ज़्यादा तक जब तक जब तक अपने डिज़ायर को फुलफिल ना कर ले तब तक शांति से नहीं बैठते हैं। तो इस कंडीशन में कंटिन्यूस ग्रोथ लाइफ में रहता है और जो आड़ी रेखा है ये अध्यात्म रुचि, धार्मिक किस्म की प्रवृत्ति, दयालु किस्म की प्रवृत्ति देता है, सिंपैथेटिक नेचर होता है। आगे से रह करके दूसरों की मदद करना, करुणा दया अपने अंदर रखने जैसे योगों को यह निर्मित कर रहा है। ये साइन बहुत अच्छा है। अभी इन फ्यूचर अगर यहाँ स्क्वायर होता है तो प्रॉस्पेरिटी, प्रॉपर्टी और तमाम तरह का पावर पोजीशन भी आपकी लाइफ में डेफिनेटली इंक्रीज हो जाने वाला रहेगा। सैटर्न माउंट के ऊपर जब भी आड़ी रेखा गुजरती है तो ये मूड स्विंग का प्रॉब्लम देती है, जिसके कारण इमोशंस फीलिंग्स में बहुत इमीडिएट फ्लक्चुएशन या चेंजेस आते हैं और बहुत इमीडिएट इमोशनल डिसीजन अपने लाइफ में लेते हुए पाए जाते हैं। ये आदत ठीक नहीं है क्योंकि इस कंडीशन में बहुत ज़्यादा इमोशनल हर्ट होने के चांसेस बिल्ड होते हैं और वो योग दिख भी रहा है। जब भी हृदय रेखा में ऐसी नीचे की तरफ रेखा आती है तो बहुत जल्दी इमोशनल इन्फ्लुएंस हो जाने वाले, इमोशनल अफेक्ट हो जाने वाले, बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन रखने वाले, और वो जब एक्सपेक्टेशन टूटे तो इमोशनल हर्ट के होने के योग यहाँ निर्मित यह करता है। इस कंडीशन में मूड स्विंग के इश्यूज़ के साथ साथ कोई भी काम जो है एक मेहनत में बनना फिर मुश्किल हो जाता है, क्योंकि सैटर्न हमारा लक है, तो इसलिए काम रुक रुक करके या देरी से बनने के योग निर्मित करता है और किसी काम से जल्दी सेटिस्फेक्शन भी नहीं मिलता। चिंतन मनन बेफिजुल का ये कराने लगता है। जितना हो सके इस कंडीशन में मेडिटेट करना चाहिए, योगा या फिर दान धर्म पूजा पाठ करना चाहिए, या फिर सेल्फिश होकर के दूसरों की मदद कई मरतबा करनी चाहिए। एटलीस्ट सैटरडे को तो आप करिए। तो इससे ये रहेगा कि सैटर्न के जो ऐसे दुष्प्रभाव हैं ये सब खत्म होना शुरू होंगे और जब ये खत्म होंगे तो इमोशनल स्टेबल, पीसफुलनेस, हैप्पीनेस और सेटिस्फेक्शन, ये चीज़ें लाइफ में आपकी इंक्रीज हो जाएगा। लक लाइन के फॉर्मेशन आप पे आप देखें तो स्टार्टिंग में ही लक लाइन ने फिश सिंबल क्रिएट कर रखा है, तो ये फिश सिंबल कुलदीपक बनाता है, बहुत बेहतरीन लेवल का सक्सेसफुल इंसान बनाता है, बहुत लकीएस्ट साइन के अंतर्गत ये मापा जाता है। ये साइन आपको रंग से राजा बना देगी, इतने बेहतरीन लेवल की ये ग्रोथ देती है, इतना परफेक्शन देती है किसी भी काम में या अपने कार्य क्षेत्र में कि कोई टक्कर का नहीं होता है। और इसीलिए जो डिमांड है वो विदेशों से भी आते हुए देखने को मिलता है। अब ये डिपेंड करता है कहाँ पे मछली चिन्ह बन रहा है, ये कहाँ बन रहा है, चंद्र के क्षेत्र पर बन रहा है। जो प्रगति आपका जन्म स्थान से दूर है वो आपके जन्म स्थान पे एक प्रतिशत का भी नहीं है। आप अपने बर्थ प्लेस से सिर्फ दूर चल जाइए, आपका लक वहीं जनरेट हो जाएगा या एक्टिव हो जाएगा। और शादी के बाद बहुत बेहतरीन लेवल का सक्सेस है। और अगर परमानेंट सेटलमेंट आपका हो गया, वैसे होना तो है ही, पक्का है ये फॉरेन लैंड में, तो फिर कभी पीछे मुड़ के ना आपको देखना पड़ेगा, ना आपकी फैमिली को, ना भी आने वाले जो है कुल को। इतना ही पॉजिटिव साइन माना जाता है। लेकिन इसमें दिक्कत कहाँ आ रही है, हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, पॉजिटिव भी है तो नेगेटिव भी ये है कि भगवान ने सब चीज़ आपको दे रहे हैं और सब चीज़ जो इच्छा मनोकामना सब देंगे, लेकिन आपके इंटरेस्ट जो है बहुत सारी चीज़ों से ऑटोमेटिकली हटेगा। मूड स्विंग के कारण अपना खुद का काम बिगाड़ेंगे या खुद को नुकसान पहुंचाएंगे, खुद का बना बनाया सारा काम को डिस्टर्ब आप कर सकते हैं, इसलिए वो चीज़ ना हो, इसलिए आपको जो सजेशन दिया गया सैटर्न के रिगार्डिंग उसको फॉलो करना ज़रूरी है। बात करें यहाँ पर आपके सूर्य के ऊपर, तो सूर्य के ऊपर भले ही क्रॉस का साइन है, लेकिन यहाँ पर आपके वी सिंबल का साइन भी है, जिसे यशस्वी योग कहते हैं। और इस कंडीशन में अपने खुद के मेहनत पराक्रम से यश प्राप्ति के योग निर्मित होते हैं, जिसके तहत अच्छा घर बार बना पाना, प्रॉपर्टी क्रिएट कर पाना, नाम इज्जत गुडविल बना पाना और दूसरों को एम्प्लॉयमेंट भी दे पाते हैं, इतने सक्षम होते हैं। इसलिए हाथ के नीचे काम करने वाले लोगों की संख्या बढ़ती है। बाहरी मंगल से कनेक्टेड बहुत सारी रेखाओं का झुकाव आने लग रहा है, इसे पूर्व पुण्य रेखा कहते हैं। तो बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आप जैसे जातकों के ऊपर आती है, घर परिवार की, बाहरी दुनिया लोगों की। बहुत लोग आंख बंद कर ट्रस्ट भी करते हैं। इस कंडीशन में हार्ड वर्क लाइफ में बहुत होता है, बहुत भागा दौड़ी होता है, लेकिन यही हार्ड वर्क पे ऑफ भी करता है, रिवॉर्ड अवार्ड गवर्नमेंट और नेशनल इंटरनेशनल लेवल का नेम फेम भी दिलाता है। क्रॉस का साइन आपको कई मरतबा डिफेम देगा, बहुत सारे मेहनत के बाद क्रेडिटेबिलिटी नहीं मिलेगी, लेकिन ये जो भी इंसिडेंट होगा ये आपकी लाइफ को बेटर करने, आपके अंदर और नई स्किल्स को डेवलप करने के लिए ही होगा। पिता से हल्का सा वैचारिक मनभेद मत, मतभेद अनबन यह दे सकता है। मरकरी माउंट के ऊपर एक से अत्यधिक रेखा मल्टीपल लैंग्वेजेस के नॉलेज को, मीठी बोली आकर्षित व्यक्तित्व को और बहुत अच्छी हीलर क्वालिटीज़ को इंडिकेट करता है। आपके पास जो भी आएगा वो कहीं ना कहीं खुश, संतुष्ट या आनंदमय ही होकर के जाएगा, ऐसे ख़राब आपके हाथों से होकर के नहीं जा सकता है कोई। जब मरकरी इतना अच्छा डेवलप्ड होता है तो लोग आपके पास आकर के बहुत अच्छे वाइब्स को महसूस कर पाएंगे, हील कर पाएंगे अपने आप को किसी भी प्रकार की तकलीफ को। तो जितने भी सफल डॉक्टर होते हैं और यहाँ पर बिजनेसमैन होते हैं, ज्योतिष होते हैं, या वो सारे लोग जो लोग यहाँ पर पब्लिक सर्विस से कनेक्टेड होते हैं, उन सबके हाथ में अगर मरकरी ऐसा रिस्पॉन्ड कर रहा हो तो उनकी चांदी चांदी होती है, उनके टक्कर का कोई आदमी नहीं होता है। इतना ये पॉजिटिव साइड और इंटेलिजेंसी, नॉलेज, लर्निंग कैपेबिलिटी, सब चीज़ें अच्छी रहेगी। आपके लाइफ में दो बार गहरा रिलेशन बनने के चांसेस हैं, लेकिन अभी के अगर करेंट पीरियड की बात करें तो ये रिलेशन सक्सेसफुल होने के चांसेस पूरे के पूरे दिख रहे हैं, इसीलिए सेकंड लाइन पे ज़्यादा कमेंट नहीं किया जा सकता। अभी हृदय रेखा के अंत में गोपुच क्या करते, गुड सेंस ऑफ ह्यूमर और फ्लर्टी रोमांटिक नेचर भी देता है, तो ज़्यादा लंबे समय तक दुखी नहीं रहते, कहीं ना कहीं अपनी खुशी ढूंढना, दूसरों की खुशी में शामिल होने जैसे योगों को निर्मित करता है और इमोशनल डिसीजन लेने से, रिएक्ट करने से, ओवर एक्सपेक्टेशंस रखने से आपको बचना चाहिए। यहाँ पर आपकी हृदय रेखा जुपिटर से कनेक्टेड है, आप दिल के बहुत साफ इंसान हैं, दया करुणा आपके अंदर बहुत है, दूसरों का दुख दर्द भी समझते हैं, लेकिन अपने आप को मजबूत रखना, इमोशंस कंट्रोल रखना ज़रूरी है। अदरवाइज़ आपका एग्रेशन, इरिटेशन बहुत जल्दी आता है। प्रैक्टिकल लॉजिकल भी नेचर है, लेकिन हमेशा फाइनल डिसीजन इमोशन बेस्ड ही लेते हुए पाए जाते हैं। तो इन सब चीज़ों पर थोड़ा आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है। माइंड लाइन के बारे में देखेंगे तो माइंड और लाइफ लाइन में इंडिपेंडेंसी जो आ रही है वो आ, आ रही है उम्र 19 के बाद में। फिर यहाँ पर आपका बहुत गहरा मंगल का इन्फ्लुएंस आया तो बहुत गहरे रिलेशनशिप में अभी आप जा चुके हैं और ये और ज़्यादा रहेगा, एकदम 25-6 तक तो बहुत गहरा आपका रिलेशन मेंटेन ही रहेगा।
इसके बाद आपकी लाइफ में मेंटल स्ट्रेस, प्रेशर या एनजाइटी जैसे इश्यूज क्रिएट होते हुए दिख रहे हैं ट्वेंटी एट के आसपास में, ट्वेंटी एट से लेकर के थर्टी टू के मिड में। तो ये पीरियड आपको ट्रबलिंग ना रहे, इसलिए अभी से जो रेमेडी सजेस्ट किया गया आपको सन के बिहाफ पे और जुपिटर के बिहाफ पे उसको फॉलो करें, उस रेमेडी से ये प्रॉब्लम या ट्रबल नहीं फेस होगा। देन आफ्टर आगे चल करके ये जो माइंड लाइन है इससे बहुत सारे स्ट्रॉन्ग लाइन अपर पोजीशन यानी मरकरी की तरफ निकले हुए हैं। तो इस कंडीशन में ये good learning capability, earning capability और गुड इनोवेटिव आइडियाज़ को गवर्न करता है। और यही रीज़न है कि मार्केट कैप्चरिंग स्ट्रेटेजी बहुत अच्छी रहेगी और बिजनेस और बहुत सारे क्लिनिक्स आपके डेफिनेटली खुलते हुए देखने को मिलेंगे। इवन हॉस्पिटल भी खुद का आपका रह सकता है, लेकिन अभी नहीं, उम्र पैंतीस के बाद का ये समय दिखा रहा है। जहाँ तक palmistry कहती है कि ये जो साइन है ये इतना नेगेटिव नहीं होता है। अगर ये साइन के बाद पॉजिटिव साइंस आ रहे हैं तो ये घटना जो हो रही है जीवन में ये होना ज़रूरी है, क्योंकि वो जो घटना हो रही होती है वो हमको लाइफ लेसन देने के लिए आती है या हमारे अंदर बहुत ज़्यादा ड्रास्टिक चेंज या सुधार करने के लिए आती है। जो आपको रेमेडी सजेस्ट किया गया वो आपको सहन शक्ति बढ़ाएगा, हिम्मत बढ़ाएगा, किसी भी प्रकार के ट्रबलिंग सिचुएशन इश्यूज से लड़ने की कैपेबिलिटी इंक्रीज करेगा। यही रीज़न भी है कि आप बहुत ईजिली सारे के सारे प्रेशराइज सिचुएशन को हैंडल टेकल कर पाएंगे और हर प्रकार के विपरीत परिस्थिति माहौल लोगों के सामने डट कर करने के साथ साथ उन सबसे विजय होकर के भी निकलेंगे, क्योंकि आपका माइंड लाइन आउटर मार्स से कनेक्टेड है और आउटर मार्स से एक रेखा भी आ रही है जो करेज को इंक्रीज करती है। जुनून, हौसला, साहस, पराक्रम, सहनशीलता, ये पांचों चीज़ें बढ़ती हैं जब ये रेखा आती है। तो माइंड लाइन स्ट्रेट है तो टू द पॉइंट बात करना, स्ट्रेट फॉरवर्ड नेचर रखना, नई अपॉर्चुनिटीज की तलाश में रहना या उनको ग्रैब कर पाना, लर्निंग कैपेबिलिटी और मेमोरी शार्प दोनों के दोनों बहुत अच्छा रहना, इसीलिए कॉम्पिटेटिव एग्जाम भी क्रैक कर पाने में, नॉलेज के बिहाफ पे सफल हो पाने में आप यहाँ सक्षम देखने को अच्छे मिल रहे हैं। लाइफ लाइन के ऊपर से जो प्रोग्रेस लाइन निकल रही है वो निकलना शुरू हो रही है आपकी उम्र तकरीबन तीस से। तो इस उम्र से बहुत बड़े बड़े आप अपने डिज़ायर एम्बिशन के ऊपर काम करेंगे, उसमें सफलता भी मिलेगा। छत्तीस की उम्र में भी निकल रहा है और ये सहयोगी रेखा भी है, तो लाइफ लाइन पूरी मक्खन चल रही है, बाहर की तरफ रेखा झुक रही है, जिसके कारण जन्म स्थान से दूर रसने बसने के पूर्णतः योग निर्मित है। शुक्र की तरफ भी रेखा रही जो लंबी आयु, अच्छे स्वास्थ्य और घर परिवार के प्रति बहुत ज़्यादा डेडिकेशन या घर परिवार को तमाम तरह के सुख समृद्धि दे पाने की योगों को निर्मित कर रहा है। आपके जीवन में दो से तीन दफ़ा फैमिली लाइफ के रिगार्डिंग स्ट्रेस आएगा। उम्र अराउंड ट्वेंटी नाइन में, उम्र थर्टी टू और थर्टी फाइव के एज में खासकर। इसी पीरियड में भी आइलैंड का ही फॉर्मेशन है। इंटरनल मार्स से बहुत सारी रेखाएं माइंड लाइन से कनेक्ट है। एग्रेशन, फ्रस्ट्रेशन, इरिटेशन, जल्दबाजी, हड़बड़ी में किए गए काम से दूर रहना, नुकसान बहुत ज़्यादा हो सकता है अगर ये इनसे दूर नहीं रहे तो। अंदरूनी बाहरी मंगल दोनों विकसित ठीक है तो शारीरिक गठन, बल ऊर्जा, मानसिक बल दोनों ठीक है। जब मंगल स्ट्रॉन्ग होता है तो फोकस जब भी किसी चीज़ के प्रति रखते हैं वो टारगेट डेफिनेटली अचीव कर पाते हैं। शुक्र आपका डेवलप बिल्कुल ठीक है जो लग्जरीज कंफर्ट्स को इंक्रीज करता है।
एक से ज़्यादा गाड़ी, घर बार का सुख, अच्छा रहन सहन, खान पान, अच्छी दिनचर्या, ऐश्वर्य भरी ज़िंदगी यह व्यतीत करता जो है करवाता है। इसलिए ये शुक्र बहुत शौकीन किस्म का नेचर देता है और कला प्रेमी, साहित्य प्रेमी और तमाम तरह के लग्जरीज कंफर्ट्स का आनंद आप अपने जीवन में उठा पाएंगे। फैशन, ब्यूटी या इंटीरियर डिजाइनिंग के प्रति इंटरेस्ट, नॉलेज अच्छा रहेगा। यहाँ की आड़ी रेखा अननेसेसरी वरीज दे रही है, लेकिन आपका शुक्र वास्तव में बहुत अच्छा है, तो पार्टनर भी आपको बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड, ऑनेस्ट और लॉयल ही मिलने वाले हैं और आप उम्र से जो है थोड़ा कम भी दिखेंगे, चमक रहेगी एक अलग ही लेवल की चेहरे पे। ऐसा शुक्र समृद्धि, सुख सुविधाएं और धन, ये सब चीज़ें लेकर के आता है। केतु का पोजीशन वैसे ठीक है। यहाँ से जब रेखा निकलती है तो एंसेस्टर ब्लेसिंग्स या प्रॉपर्टी या कोई ना कोई गुण वहाँ से निश्चित रूप से आता है जो जीवन में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और यहाँ पर देखेंगे चंद्र के ऊपर तो यहाँ पर आपकी विंडो का साइन की अवेलेबिलिटी, विंडो का साइन जब भी होता है तो विंडो का साइन बहुत ग्रेटेस्ट अपॉर्चुनिटीज़ लेकर के आता है। तो आपका जो भी ग्रोथ है, सक्सेस है, सब बर्थ प्लेस से दूर ही है और बर्थ प्लेस से दूर ही आपका साम्राज्य भी स्थापित होने वाला रहेगा। चंद्र की आड़ी रेखा ध्यान भटकाती है, रेस्टलेसनेस देती है, लेकिन कोई बहुत नेगेटिव साइन यहाँ पर आपके नहीं है। और यस, मनी ट्रायंगल की जो अवेलेबिलिटी है ये होने के साथ साथ जब भी माइंड लाइन के ऊपर से भी mercury line क्रॉस होती है या फिर यहाँ पर स्क्वायर या रेक्टेंगल जैसे साइन बनते हैं तो कंपटीशन को कैसे फेस करना ये पता रहता है। इसलिए कोई कॉम्पिटिटर टिक नहीं पाता सामने, या फिर कोई भी अगर आपका टांग खींचने आ रहा है या फिर आपको बदनाम करने या फिर आपसे लड़ने झगड़ने या कोई एनिमी बन रहा है, ऑटोमेटिकली डिस्ट्रॉय हो जाएगा। आपके आपको आगे से रह करके कुछ नहीं करना है। सारे फॉर्मेशन कितने ज़्यादा बेस्ट हैं ये आपको दिख ही रहा है। बस दिक्कत कहाँ आएगी, आपके खुद के मन के रिगार्डिंग, इंटरेस्ट के रिगार्डिंग, सेटिस्फेक्शन के रिगार्डिंग आ सकती है, अदरवाइज कोई भी मेजरली प्रॉब्लम आपके पाम में नहीं है। यहाँ देखेंगे लेफ्ट हैंड में आपकी लक लाइन के बारे में, तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी आइलैंड का फॉर्मेशन इसी पीरियड में है, तो थोड़ा स्ट्रगलिंग पीरियड दिख रहा है बार बार 27 से लेकर 30 के बीच का पीरियड। राइट हैंड में तो 32 का पीरियड भी दिख रहा है, तो इसलिए ये इशू ना रहे, इसलिए रेमेडीज़ को स्ट्रिक्टली फॉलो करिएगा। जो भी एफर्ट्स खुद के द्वारा आप लेंगे अपने लाइफ में, उन सब में आपको सफलता निश्चित रूप से मिलेगा। तो खुद पर पूर्णतः बिलीव रखें। एकदम एन वक्त पर आकर के आपके काम रुकते हैं, बिगड़ते हैं या दिक्कतें आती हैं, तो इसीलिए सैटर्न रेमेडी परफॉर्म करिएगा। और सूर्य के ऊपर आपके जो है फिश के सिंबल की अवेलेबिलिटी भी है, तो यहाँ पर जब ये आकृति सही से बनाना यहाँ ज़रूरी है, तो ये फिश सिंबल जब होता है तो ये कुलदीपक बनाता है, तो अपने घर परिवार में सबसे ज़्यादा समृद्ध, प्रसिद्ध या आपके घर परिवार का उद्धार आपके द्वारा हो पाएगा। इसलिए दूसरों के काम आपके बलबूते पर बल पाएंगे। और यहाँ पर माइंड लाइन में जब बाइफोर का साइन होता है तो किसी परिस्थिति से काम निकलवाने की सक्षमता अच्छी होती है। चतुर चालाकीपन इंक्रीज करता है। शाम दाम दंड भेद प्रयोग कर अपना काम निश्चित रूप से बनवाते हैं या निकलवाते हैं। तो इसलिए जीवन में प्रगति तो मिल रही है, थोड़ा लेट मिल रही है, लेकिन तमाम तरह के सुख सुविधा या भाग्य सब के सब आपके पक्ष में है, इसीलिए कोई मेजर इश्यू या ट्रबल नहीं है। और ध्यान रखिएगा, इमोशनल डिस्टर्ब या हर्ट होने के चांसेस बहुत हैं, इसलिए इमोशंस को अपने कंट्रोल में रखना आपको थोड़ा ज़रूरी है। तो ये थी सबसे महत्वपूर्ण बातें आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।